Factor theorem related, ठीक है? पहला क्वेश्चन है हम लोग का, show that x minus five and two x minus two x minus one are the factor of this. देखो factor theoram बताए थे, factor theoram क्या था कि अगर वैल्यू को इसमें पुट करेंगे तो आंसर क्या आना है, जीरो आना है। तो अगर ये इसका factor बोला है शो करने के लिए तो क्या होगा, सबसे पहले देखो x माइनस फाइव को हम जीरो इक्वेट करेंगे तो x का वैल्यू क्या आएगा हम लोग का, फाइव आएगा। अब देखो इक्वेशन क्या है, इक्वेशन है हम लोग का two x square minus eleven x plus five. यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं, यहाँ वैल्यू पुट करेंगे तो क्या आएगा, टू इंटू फाइव पे वैल्यू पुट करेंगे, एक्स का जगह क्या पुट करना है, फाइव पुट करना है। मतलब देखो क्या इसको लिखेंगे अगर पैटर्न में तो ऐसे लिखेंगे, देखो एफ एक्स का वैल्यू क्या दिया है, two x square minus eleven x plus five. अब यहाँ पे वैल्यू क्या पुट करना है हम लोग को, एक्स का वैल्यू फाइव पुट करना है, तो नेक्स्ट स्टेप में ऐसे दिखाएंगे f five equal to two यहाँ पे five square minus eleven into five plus five. अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, फाइव स्क्वायर का वैल्यू आता है हम लोग को twenty five, twenty five two होगा fifty, fifty minus fifty five plus five. देखो इसको सॉल्व करेंगे क्या आ रहा, fifty plus five that is fifty five minus fifty five, इसका आंसर आएगा जीरो। तो देखो x का वैल्यू अगर फाइव पुट किए इस पर्टिकुलर इक्वेशन में तो आंसर क्या आ रहा हम लोग का, वैल्यू क्या आ रहा है, जीरो। तो मतलब ये क्या प्रूफ करता है कि x equal to five is a factor of this, इसका factor होगा तभी वैल्यू जीरो आ रहा है। जैसे कि एग्जाम्पल सिक्स है, ठीक है। अब सिक्स का factor क्या है, टू और थ्री लेते हैं। टू और थ्री हम कैसे बोल रहे हैं इसका factor है, अगर टू को इससे डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कुछ आ रहा है क्या, नहीं है। जैसे कि देखो सिक्स बाई टू अगर करेंगे आंसर क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है। तो मतलब क्या टू इसका factor है। Factor होने का कंडीशन क्या होता है, रिमाइंडर जीरो आता है। देखो यहाँ रिमाइंडर क्या आया, जीरो आया, तो मतलब ये चीज इसका factor हुआ। सेकंड इक्वेशन देखते हैं, ठीक है। सेकंड वाला वैल्यू क्या दिया है, इसको भी प्रूफ करना है कि इसका factor है। अब देखो फंक्शन तो यही था, two x minus one equal to zero की है सेकंड केस में, ये हम लोग का सेकंड केस है, ठीक है। सेकंड केस में two x minus one equal to zero, तो टू एक्स का वैल्यू आएगा हम लोग का वन, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू निकलेगा वन बाई टू। तो देखो एक्स का वैल्यू हम लोग को पता लग गया क्या है, वन बाई टू। फंक्शन हम लोग को पता था क्या है, फंक्शन क्या था, two x square minus eleven x plus five. अब देखो ये इस फंक्शन के अंदर में क्या वैल्यू पुट करना है, एक्स का जगह क्या पुट करना, हाफ, तो यहाँ पे वन बाई टू पुट किया फंक्शन के अंदर। तो यहाँ पे पूरा इक्वेशन में क्या पुट होगा, हाफ पुट होगा जहां जहां एक्स है। तो यहाँ क्या होगा, वन बाई टू का square minus eleven into one by two plus five. इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, two into one by two का स्क्वायर, वन बाई टू का स्क्वायर क्या होगा, वन बाई फोर, तो ये होगा two into one by four minus eleven by two plus five. इसको देखो सॉल्व करेंगे, टू वन ज़ा टू टू ज़ा फोर, ठीक है। तो वन बाई टू आया, एलसीएम लेते हैं, एलसीएम आएगा हम लोग का टू, तो यहाँ आएगा one minus eleven plus five two ज़ा टेन। देखो कैसे आया है, हम एलसीएम लिए है, टू आया है, यहाँ वन था तो वन ऑलरेडी रह जाएगा, यहाँ पे इलेवन था तो इलेवन रह जाएगा, लेकिन यहाँ क्या था, वन था, तो टू बाई वन करेंगे तो टू हो रहा, तो यहाँ मल्टीप्लाई टू होगा, तो इसको लिखिए। अब देखो टेन प्लस इलेवन क्या होगा, eleven, eleven minus eleven that is zero. तो इसका भी देखो आंसर क्या आया, जीरो आया। मतलब कि X मतलब ये वाला वैल्यू अगर पुट किए है तो इक्वेशन का आंसर क्या आया? वैल्यू क्या आया? ज़ीरो आया। तो इसका मतलब क्या? ये भी फैक्टर है, ये भी फैक्टर है, ठीक है? ये प्रूव हो गया, ठीक है? देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हम लोग का show that x plus three is the factor of this मतलब शो करना ऊपर जैसा कि x plus three इसका फैक्टर है मतलब फैक्टर है, इसका मतलब क्या होगा? एंड का वैल्यू क्या आएगा? ज़ीरो आना चाहिए। हेंस फैक्टराइज द इक्वेशन इसको फैक्टराइज भी करना है। सबसे पहला देखो एफ़ एक्स क्या दिया हम लोग का? Two x square minus x minus twenty one अब यहाँ देखो x plus three का वैल्यू अगर ज़ीरो पुट करेंगे तो x का वैल्यू क्या आना हम लोग का? माइनस थ्री आना है। इसका मतलब क्या है? F का जगह पे माइनस थ्री अगर पुट करेंगे, x के जगह पे माइनस थ्री पुट करेंगे तो इक्वेशन में भी x के जगह पे क्या पुट होगा? माइनस थ्री पुट होगा। तो क्या लिखेंगे? टू इंटू ब्रैकेट में क्या होगा? माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस एक्स के जगह क्या होगा? माइनस थ्री तो minus three minus twenty one. अब देखो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा? टू माइनस थ्री का स्क्वायर क्या होगा? थ्री स्क्वायर होता है नाइन, माइनस माइनस क्या होगा? प्लस थ्री, और ये होगा हम लोग का माइनस ट्वेंटी वन। अब देखो नाइन टू होगा हम लोग का eighteen, eighteen plus three minus twenty one, eighteen plus three देखो होता है twenty one, twenty one minus twenty one zero. तो अब जीरो आ गया, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये हो रहा है therefore x plus three is factor of two x square minus x minus twenty one. ये तो प्रूव हो गया हम लोग का। अब बोला हेंस फैक्टराइज दिस, इक्वेशन क्या दिया हम लोग का? Two x square minus x minus twenty one. अब देखो जब भी फैक्टराइज बोलता है, हम लोग इससे पहले वाला क्लासेस में पढ़े थे ना एट नाइन में फैक्टराइजेशन ऑफ ट्राइनोमियल। ट्राइनोमियल में क्या होता था? पहला ये टर्म इससे मल्टीप्लाई होता था, तो क्या होता था? Twenty one into two, twenty one into two क्या आएगा? टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। अब इसका एलसीएम लेते थे हम लोग, मतलब पहले ये दोनों मल्टीप्लाई करते थे तो मल्टीप्लाई करके फोर्टी टू आया। इसका एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा? टू से ट्वेंटी वन, थ्री से सेवन। हम लोग को ऐड सब्ट्रैक्ट करके क्या लाना है? वन लाना है, माइनस वन लाना है। तो इसको देखो नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखेंगे, यहाँ देखो ब्रेक करेंगे तो क्या है? थ्री टू ज़ा सिक्स हो रहा है, सेवन हो रहा है, मतलब कि seven minus six that is one तो आ रहा है। तो इसको नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखेंगे? Two x square minus seven x plus six x minus twenty one. May भी तुम लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है कि यहाँ माइनस क्यों लिए, क्योंकि विथ साइन क्या है? माइनस वन है। अब देखो माइनस सेवन प्लस सिक्स क्या होता है? माइनस वन आता है, इसलिए हम लोग यहाँ क्या लिए? माइनस सेवन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये दोनों में हम कॉमन निकालेंगे, ये दोनों में कॉमन निकालेंगे, ये दोनों में कॉमन क्या निकलेगा? नंबर तो कुछ निकलेगा नहीं, तो निकलेगा क्या? वेरिएबल। वेरिएबल क्या है? एक्स। एक्स कॉमन निकालेंगे तो बचेगा क्या? टू एक्स माइनस सेवन। यहाँ पे कॉमन निकलेगा टू, टू थ्री निकलेगा, तो यहाँ होगा हम लोग का टू एक्स माइनस सेवन। तो ये नेक्स्ट स्टेप में आंसर क्या आ जाएगा? टू एक्स माइनस सेवन और हो जाएगा यहाँ पे एक्स प्लस थ्री। तो देखो ये वाला फैक्टराइज भी हो गया और प्रूव हो गया, ठीक है। ये सेकंड पार्ट था क्वेश्चन का।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the value of a हम लोग को वैल्यू निकालना है ए का, ठीक है? If x minus a is a factor of equation x cube minus a x square plus x plus two देखो ये वाला क्वेश्चन ना आईसीएससी का 2003 में आया है, ठीक है? तो देखो यहाँ पे find value of a a का वैल्यू निकालना है। If this is a factor मतलब ये फैक्टर इसका मतलब हम लोग को क्या इन्फॉर्मेशन मिल रहा है? अगर x minus a equal to zero put करेंगे तो x का वैल्यू क्या आएगा? A ठीक है? अब ये a को इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो रिमाइंडर क्या आना चाहिए? ज़ीरो फैक्टर होने का यही कंडीशन है कि रिमाइंडर क्या आएगा? ज़ीरो तो अब देखो फ़ंक्शन लिखते हैं। फ़ंक्शन एफ़ एक्स क्या है हम लोग का? X cube minus a x square plus x plus two ये वाला वैल्यू यहाँ पुट होगा तो क्या लिखेंगे नेक्स्ट स्टेप में? एफ़ ए इक्वल्स टू क्या होगा? ए के जगह एक्स के जगह क्या होगा? ए तो a cube minus a into x square के जगह क्या होगा? ए तो ए स्क्वायर प्लस एक्स की जगह क्या होगा? ए प्लस टू इसको देखो नेक्स्ट स्टेप में सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा? A cube minus a square into a that is a cube यहाँ पे क्या आएगा? प्लस ए प्लस टू ये होगा। अब देखो ये दोनों टर्म माइनस हो गया, क्या हो जाएगा? ज़ीरो तो बच रहा क्या हम लोग का? ए प्लस टू मतलब ये सॉल्व हो गया, क्या आना है? देखो ये दोनों कट गया तो बचेगा ए प्लस टू ठीक है? तो वैल्यू ऑफ़ ए निकालना है। अब यहाँ देखो कंडीशन हम लोग को जब पता था कि ये इसका फैक्टर इसका मतलब ये इसका वैल्यू किससे इक्वेट होगा? ज़ीरो से इक्वेट होगा, क्योंकि रिमाइंडर क्या आना है? ज़ीरो आना है। तो इसका मतलब ए का वैल्यू क्या आएगा? माइनस टू देखो ये जो हम ज़ीरो की है ना, ये इस स्टेप में भी कर सकते थे कि इस इस, इस इक्वेशन का ये जैसे फ़ंक्शन दे दिया ये वाला, यहाँ पे ए का वैल्यू पुट किया तो इक्वल टू क्या होगा? ज़ीरो होगा। अब इसको सॉल्व किया तो इक्वल टू क्या आ रहा है हम लोग का? ज़ीरो तो ए का वैल्यू क्या आ रहा? माइनस टू तो ये वाला एक पार्ट है। अगर फैक्टर है किसी चीज़ का तो रिमाइंडर का वैल्यू क्या आएगा? ज़ीरो ये चीज़ याद रखना। नेक्स्ट वीडियो में हम बताएँगे डिवीज़न मेथड फिर उससे रिलेटेड फैक्टर क्वेश्चन ठीक है?